नमस्कार जोहार आप देख रहे हैं समधान इंडिया और आज हम उनी से मिला रहे हैं आपको जिनको सुनने के लिए आप ललाई थे ज्ञार्खन के पहले भगत सिंग, क्रांती कारी, टाइगर जे राम महतो हजारों सभाएं इन्होंने की है और अब प्रियास इनका ये है कि ज्ञार्खन को कैसे बचाया जाए, प्रियास जारी है, और इस प्रियास जारी है के बीच में टाइगर जे राम दा हमारे साथ है, दादा बहुत स्वागत आपका पहले समधान इंडिया में कभी और आपके समाधान इंडिया के सभी शाथियों का जोहार दादा सबसे पहला सवाल तो यही है कि आप तो गाउं गाउं जा रहे हैं, भ्रहमन कर रहे हैं, लेकिन जो राची में बैठे लोग हैं, उनकी नितियां कुछ ऐसी हो गई है कि 60-40 का जो नाय चलतो, यह जो न करके जो बिपक्ष में बैठी सरकार है, यह यूं का लिजे भाजपा आजसू समर्थन कर रही है कि भाईया, 60-40 जो है वो गलत हो रहा है, लेकिन सरकार कह रही है कि 60-40 ही विकल्प है, अगर इस तरह के रास्ते अगर ना अपनाए गए तो नियोजन तो वर्सों से लंबित यह एक आम युवाओं की आवाज है, प्रतेक नौजवान आज अपने नोक्रियों को लेकर, अपने नियोजन को लेकर कही ना कहीं जागरूख हो रहा है, और उसे आभास हो रहा है कि बीते कुछ बरसों से जहर्खन राइज के युवाओं के साथ लगातार खिलवार किया जा रहा है, और जिसकारण आज यह जो 6040 का ट्रेंड जो भारत में आज नंबर वन रहा ट्यूटर में, इसका स्रह प्रतेक युवाओं को जाता है, पढ़ने वाले, उनका सपोर्ट करने वाले तमाम चात्रों को जाता है, इस पर अगर विपक्स की बात करें, अगर विपक में 2016 में सिक्षक भाली हुई थी, उसमें 52 सिटे थी आपकी गोड़ा और ग्रीडी में मिलाकर, जिसमें 48 सिटे अणि राज्यों के अभियर्थियों के गए थी, और मात्र चार टिक्चार ही बन पाएं थे हमारे जारखंड के मोली निवासी, तो कही ना कहीं यह जो पोलिसी आज कहीं न कहीं इनकी मानसिक्ता सही नहीं है, इनकी मानसिक्ता सही नहीं रहने के कारण आज राज के इवाओं को इतनी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है, सबसे पहली बात जब आपकी राज जैसे अपने सरकार बनाया इस राज में 2019 में, आपको सबसे पहला काम ये करना चाहिए था कि आपने किन मुद्दों के साथ सरकार बनाई है आपका मुद्दा था नियोजन कि हम 5 लाग प्रतेक बर्स नियोजन का स्रिजन करेंगे आपका मुद्दा था कि यहां के जो CNT की जमीने SPT की जमीने उनको सरक्षन दिया जाएगा उसके बाद जो अस्थानिती प्रवर्टी सरकार ने बनाई उसको निरस्त किया जाएगा तो जिन मुद्दों के साथ आपने सरकार को अपना बनाया था उन मुद्दों को सबसे पहले आपको धरातल पर लाना था उसमें सबसे जाकर रिलेटेड होता है तो आपको एक टीम भेजनी चाहिए थी बाकी जो हमारे पड़ोसी राज्य है और आप उसी को अनुसरन करते हैं उतना छोड़ी हम बिहार राज से कटकर बने हैं बिहार के पास क्या पॉलिसी है अस्थान निती के मामलें बिहार की क्या पास पॉल क्या पॉलिसी है आप उसी को इंप्लिमेंट करें क्योंकि हम तो उसी राज से कटकर बने हैं तो देखे अगर करने की इनकी मनसा होती अगर इनकी दूरदर्शीता जो सोच है वह अगर बढ़िया रहती तो आज युबाओं को इतना हतास नहीं होना पड़ता तो कहीं ना कह पुरवर्ती सरकार भी दोसी है जो वर्तवान सरकार आज बैठी है केबल और केबल अपने गवर्मेंट को बचाने के लिए क्योंकि जैसे ही देख रहे हैं एडी का छपा पढ़ रहा है सीबी आई कमर कस रही है तो इन चीजों से बचने के लिए राज की जनताओं का सिंप सरकार चले और इसमें कहीं न कहीं आप मुझे लगता है विपक्ष वाले भी रोल में हैं कि चली आप सरकार को चलाइए बस राज को इसी परकार भरमा के रखना है बाकी आप देख सकते हैं जब भी कोई मुद्दा होता था तो विपक्ष के लोग हमेशा हंगामा करते थे लेकिन जब खतियान अधर स्थानिती की बात आई विपक्ष के भी किसी विदायक के मुख से एक आवाज तक नहीं निकली यानि आप समझ सकते हैं यह पांच-पांच साल की पॉलिसी चल रही कि पांच साल आप समारी और पांच साल हम समालेंगे उसके बीच में का लोग अ जाकर इन आपको चुना था यही साट-चालिस के विरोध में जाकर उन्होंने आपको चुना और आपने क्या परिणाम दिया आप ठीक उसके विपरित परिणाम दे रहें तमाम नोक्रियों का भारियों को बेच रहें आप देख सकते हैं धरतियाबा विर्षा मुंडा की ज जाएगा यहां के जल, जमीन, जंगल के अलावे, यहां के कल, कर, खाने, नदी, नाला, यहां के फैक्टरियों में, यहां के नोकरियों में अगर अन्नी राज्यों का ही अधिकार होगा, अन्नी राज्यों का ही दब-दबा होगा तो यह जारखंड हमने क्यों लिया था एक झाल झाल